अगर आप intra rate trading करते हो, price section सीखना चाहते हो, तो simply price के behavior को identify करना सीखना हो, वो कैसे करेंगे, previous day का 15 minutes का chart खोलना, और उसके बाद आप ऐसा assume करना कि जो positions बनाई हैं वो आपने बनाई हैं, इससे होगा किया आपको price का pattern समझ में आएगा, example के लिए, let's say, आज market में बहुत तेजी आई, और कल market gap up खुला, तो क्या होगा, buyers अपना profit book करना आएगा, और market थोड़ सा नीचाना शुरू हो जाएगा, या इसको किसी और तरीके से कैसे सोच सकते हो, बहुत तेज एक run आपाया market में, और market gap down खुल गया, तो उस case में क्या हो सकता है, panic selling आ सकती है, तो इस तरीके स आप प्राइस को समझनी कोशिश करोगे, तो एक टाइम ऐसा आएगा, कि आप प्राइस सेक्षन पर अच्छा कमांड बना सकते हो, और अगर आप भी स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग प्राइस सेक्षन सीखना जाते हो, तो इस कनल को सब्सक्राइब कर सकते हो,